हेई फ्रेंड्स आजकी इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुती सिंप्यल सा लेकिन एक बहुती शांदर सा एक सांसेट का सिन पेंटिंग करके दिखाऊंगा एक सांसेट का वीडेच सिन तो इसी लिए आभी आप देख रहे हैं कि आभी सबसे पहले मैंने यापर सिं कर लेता हूँ मतलब कहा पर कौन सा चीज पेंट करूंगा इसका एक राफ करके यहापर मैंने एक आइडिया लगा लिया है और उसके बाद अभी देखिए यहापर मैंने कलर करना स्टार्ट कर दिया है तो फ्रेंड्स यह जो कलर अभी मैं कर रहा हूँ यह स्काई का कलर है जैसे कि मैंने पहले आपको बोला कि आज का यह जो पेंटिंग होगा यह सांसेट का पेंटिंग होगा तो सांसेट टाइम का जो स्काई होता है वो बहुती कलर्फुल होता है तो इसलिए देखिए सबसे पहले मैंने यहापर योलो कलर उसके बाद पिंक कलर और उसके बाद जो center में जहाँ पर सूरज होगा वहाँ पर मैंने थोड़ा सा white color दिया है और उपर सबसे उपर मैंने यहाँ पर sky blue color दे रहा हूँ और उसके साथ मैंने pink color को मिला दिया है तो कुछ इस तरीके से मैंने जो evening time का जो sky होता है उसको मैंने यहाँ पर paint कर दिया है आभी देखिए जहाँ पर सूरज होगा उस सूरज का जो किरने है वो आसमान में जो cloud से उसके उपर पर रहा है evening time पर clouds थोड़ा different होता है मतलब पर clouds भी colorful होता है तो इसलिए देखे यहाँ पर मैंने clouds को highlight कर रहा हूँ white color और yellow color से और उपर जहाँ पर सूरज है उससे जितना दूर होगा clouds का जो highlight है वो उतना ही color dark से करना होगा मतलब कि सूरज के नजदिक जो clouds से वो ज्यादा light होगा और सूरज से जितना दूर होगा clouds वो उतना ही थुरा dark होगा तो इसलिए अभी आप देख रहे है कि यहाँ पर उपर मैं brown color से यहाँ पर clouds को paint कर रहा हूँ उसके बाद भी देखे clouds की जो नीचे का हिस्सा है मतलब जहाँ पर सूरज का रोशनी पर रहा है वहाँ पर मैंने yellow color और pink color से उस brown color के clouds को मैंने highlight कर दिया है ठीक है तो कुछ इस तरीके से evening time का जो आस्मान होता है उसको paint करना होता है आई होप आप evening time का आस्मान कैसे paint करते है यह आप लोग समझ गए होंगे अगर नहीं समझे है तो वीडियो को repeat करके दूबारा देख सकते हैं अगर आप लोगों का ऐसा लगते है कि वीडियो में speed तुरह ज्यादा हो गया है तो आप वीडियो का speed तुरह कम करके भी देख सकते हैं दोस्तो वीडियो में आगे बनने से पहले मैं आप लोगों को मेरी website के बर्में बातना चाहूंगा यह मेरी website है जिसका नामे बिश्वुनत आर्ट डॉट इन यहापर आप लोगों को बहुती कम प्राइज में बहुती संदर और बहुती अच्छा अच्छा टेरा कोटा और और भी आदर्स मेटरियल का मूर्ति मिलेगा तो description box पर मेरी website का link है आप जरूर जाईए और आपना favorite मूर्ति का order book कीजिए तो मेरी website का link आपको description box पर मिल जाएगा आप जाके एक बार जरूर विजिट कीजिएगा और मुझे Instagram और Facebook के follow कर लिजिएगा मेरे Instagram और Facebook का link भी description box पर मैंने इस वीडियो के बारे में इस पेंटिंग के बारे मैंने बहुत सा information दे रखका है तो इसलिए आप एक बर description box जरूर चेक कीजिएगा ठीक है जैसे कि यह जो color है यह color कौन सा है यह painting board कौन सा है ठीक है यह सारे जानकर यह आपको description box पर ही मिलेगा तो इसलिए description box ज उसको भी और भी finishing करना बाकी है अभी देखें यहापर जो घर है side में village का तीन चाल इस घर को अभी में paint कर रहा हूं तो friends sunset time पे अब जब भी कोई घर या फिर कोई भी चीज़ paint करते हो ना तो उसमें आपको shadow का बहुत ध्यान राखना पड़ेगा क्योंकि sunset time या फिर morning time पे आप देखिएगा कि जो चीजे है उस पर जब sunlight पड़ता है तो उस तरह बहुत ही रोशनी होता है बहुत ज्यादा और जिस तरह sunlight नहीं पड़ती है उस तरह बहुत ज्यादा अंधिरा होता है तो ऐसा होता है sunset time और morning time पे तो इसलिए आप आप जब sunset painting करेंगे तो आपको य यही light and shadow का बहुत ज्यादा ध्यान रखना पड़ेगा ठीक है तो friends आप देख रहा है कि यहापर हमारा जो घर है वो painting करना हो गया है अभी हम घर के सामने जो रास्ता है उसको हम paint कर रहा है तो रास्ता को paint करने के लिए यहाँ पर मैंने biscuit color और यह जो brown color है इसका इस्तिमल कर रहा हूँ brown color मैंने रास्ते में जहाँ पर shadow है उसको दिखाने के लिए किया है और जो biscuit color है वो रास्ते का जो normal color है वो biscuit color है बिस्किट color आप कैसे बनाएंगे उसके लिए आपको yellow color थोड़ा सा red color और white color के ज़रत परेगा तो इससे आपको biscuit color बन जाएगा तो देखिए रास्ता paint करने के बाद अभी side में जो green color है उसको मैंने दे दिया क्योंकि वहाँ पर मैं घास paint करूँगा और उसके बाद देखिए black color से मैंने जगे जगे पे ये जो दिया है वहाँ पर मैं पत्थर को paint करूँगा ठीके तो कुछ इस तरीके से मैं step by step paint करूँगा और साथ में जो हमें ध्यान रखना पड़ेगा वो है painting में जो highlight होता है ठीके मतलब light and shadow उसका भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा तो यहाँ पर अभी आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो side में जो घास है उसको मैं paint कर रहा हूँ एक fan brush से तो friends यह जो brush है fan brush यह brush एक बहुत अच्छा brush है पेर को paint करने के लिए मतलब पेर का जो पत्तिया है उसको paint करने के लिए ठीक है तो इस brush का link भी आपको description box पर मिल जाएगा और भी जो brush है उसका भी link आपको मिल जाएगा लेकिन अगर आपके पास acrylic paint करने का brush है वह अगर आपके पास है तो उसी brush से आपका कम चल जाएगा क्योंकि यह जो painting है यह acrylic style का painting है हाला कि यह acrylic color नहीं है लेकिन यह painting में कर रहा हुए acrylic painting जैसे ही है तो इसलिए आपके पास acrylic paint करने के लिए brush है या फिर acrylic paint है तो आप उसकी मदद से आप ऐसा painting आप आराम से कर सकते हैं इस पेर को paint करने के लिए सबसे पहले मैंने deep green color को दिया है और उसके बाद आभी देखिए जो normal green color है उससे मैंने इस पेर को highlight कर रहा हूँ मतलब इस पेर की जो पत्तिया है उसको मैं highlight कर रहा हूँ fan brush से और उसके बाद मैंने इस green color को और भी लाइट करूँगा योलो color मिला के और उस color से मैं इस पेर को और भी ज्यादा highlight करूँगा जिस तरफ sunset का जो light है मतलब sunlight जहाँ पर ज्यादा पर रहा है उस site पर हमें ज्यादा highlight करना है तो ही आपका जो पेर है वो ऐसा लगएगा कि हाँ इस site से sunlight पर रही है और आपका पेर ज्यादा नैचरल लगएगा ठीक है तो अभी हम क्या करेंगे यहाँ पर एक बहुती शांदर सा एक नारियल का पेर पेंट करेंगे ठीक है नारियल का पेर एक बहुती ब्यूटिफुल पेर है कोई भी scenery painting को अच्छा दिखने के लिए है अलाकि सब चीज इंपॉर्टेंट है लेकिन नारियल का पेर मुझे कुछ ज्यादा ही अच्छा लगता है painting करने में देखिए नारियल का पेर painting करने में बहुती आसान है सबसे पहले मैंने किया कि अब ब्लैक कलर से पेर का जो शेप है वो मैंने paint कर लिए जैसे कि पेर का जो पत्तिया है ठीक है ये सब मैंने ब्लैक कलर से अभी paint कर रहा हूँ और उसके बाद नौर्माल ग्रीन कलर और लाइट ग्रीन कलर इन दोनों कलर से मैं इस नारियल पेर को हाइलेट करूँगा जैसे कि आभी आप देख रहा है सेम वही प्रोसेस में जिस प्रोसेस में मैंने और भी जो पेर है उसको मैंने हाइलेट किया है नारियल पेर को paint करने के बाद आप ही हम क्या करेंगे यह जो पानी है इस पानी को हम हाइलेट करेंगे तो फ्रेंट्स पानी को हाइलेट करने के लिए आपको जो ध्यान में राकना होगा वो है आपने sky कौन से color से किया है ठीके यहाँ पर देखिए हमारा sky में मैंने yellow color, pink color और थोड़ा सा नीला color भी है तो आपको पानी भी वैसरी color से करना होगा क्योंकि पानी का तो खुद का कोई color नहीं होता जो color पानी में पड़ता है उसी को ही पानी का reflect करता है तो इसलिए पानी में आपको वही color से करना पड़ेगा कुछ colorful करके यहापर मैं कुछ जारिया को paint कर दूँगा तो फ्रेंट्स यहापर मैं एक दो और छोटा छोटा पेर को paint कर देता हूँ ताकि इस साइट पे पेंटिंग के इस साइट पे थोड़ा सा अच्छा लगए देखने में ठीक है तो यह जो पेर है इस पेर का जो पत्तिया है वो मैं ज्यादा dense नहीं करूंगा थोड़ा सा लाइट करके यहापर पेर का पत्तिया में paint करूंगा फैन ब्रश की मदद से जो डीप green color है उससे मैंने इस पेर का जो पत्तिया है उसको मैंने अभी paint कर रहा हूँ और इसके बाद इस पेर को हलका से highlight करूंगा इस पेर की पत्ति को light green color से तो बस हमारा जो painting है वो complete हो गया है तो दोस्तो आशिका यह जो painting है यह आप लोगों काईसा लगा यह मुझे जरूर कमेंटरे मताईएगा और मेरी website पे जरूर विजिट कीजिए विश्णता.in पे मेरा website का link आपको description box पर मिल जाएगा जरूर जाएए और विजिट कीजिए एक बर तो friends इस वीडियो को पुरा देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि जरूर देखने के जुक कि अथएगा बहुत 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 खाल